Good morning students, class six के स्टूडेंट्स का स्वागत करता हूं। मैं हूं आपका आकाश सर और आज हम करने वाले हैं जो हमारा चैप्टर नंबर फोर था History का, what books and bruels tell us, ठीक है, उसका रिमेनिंग पार्ट है। तो हेडिंग कुछ इस प्रकार है, मनुस्क्रिप्ट्स ऑफ ऋग्वेदा। ऋग्वेद की जो मनुस्क्रिप्ट्स है उसे देखते हैं। Manuscript of Rigveda. Rigveda contains prayers of cattle, children and horses wealth was distributed among the leaders, priest and other people. Rigveda में मैंने आपको बताया था जो ऋग्वेद है वो लिखित में नहीं है, रिटर्न में नहीं था, पहले रिटर्न में नहीं था, बल्कि वो ट्रांसफ़र हुआ था, ठीक है, बाय द मेमोराइजिंग प्रोसेस। जो स्टूडेंट्स थे उनके उनके मेमोराइज करके वो इस तरह से ट्रांसफ़र हुआ था, बाद में उसे रिटर्न में कर दिया गया। तो ऋग्वेदा कॉन्टेंट्स प्रेयर्स हैं of cattle, children and horse and horses wealth was distributed among the leaders, priests and other people. According to the Rigveda, yajnas were performed. यानी यजना यहाँ पे देखो, अकॉर्डिंग टू ऋग्वेद के अनुसार जो यज्ञ है, यहाँ यजना मतलब है यज्ञ, यज्ञ जो है परफॉर्म किए जाते थे। Most man took part in the wars, ज़्यादातर जो लोग थे वो किसमें पार्ट लिया करते थे, युद्धों में भाग लिया करते थे। The Rigveda divides people in two groups on the basis of their work. Rigveda जो है लोगों को दो भागों में बांटता था, दो ग्रुप में बांटता था, on the basis of their work, कार्य के आधार पर, ठीक है। The Brahmins and the and the rajas, यानी ब्राह्मण और राजा में। पीपल और और the other community as whole have been referred to as a jana और विस। ब्राह्मण और राजा के अलावा जो भी लोग हुआ करते थे उन्हें जन या फिर विस कहा जाता था, जना या फिर विस। The composer of hymns, hymns मतलब होते हैं सूक्त, है ना, टोटल 1028 सूक्त हैं। Call themselves Aryas. The composer जो ऋग्वेद के जो सूक्त बनाया करते थे, हिम्स बनाया करते थे, वो आर्य अपने आप को आर्य कहा करते थे। एंड देयर ओपोनेंट्स, उनके जो ओपोनेंट्स थे उन्हें दास या दस्युस कहा जाता था। उनके जो विपरीत हुआ करते थे उन्हें दासास, दास या दासास या दस्युस कहा जाता था, ठीक है। नेक्स्ट है stone boulders as the as the one of one in figure are called megaliths. मैं आपको एक फिगर दिखा रहा हूँ, ये देखो पहले ध्यान से, फिर उसके बाद इसके बारे में देखते हैं। एक फिगर देखिए, ये आप फिगर देख पा रहे हो, स्टोन बाउल्डर्स, स्टोन इस तरह से स्टोन सजाए गए हैं, देखो, इन्हें मेगालिथिस कहा जाता था। क्या कहा जाता था इन्हें? मेगालिथिस। अब देखते हैं मेगालिथ क्या है।
They were used to mark burial sites, ठीक है। ये ब्रूअल साइट जहाँ पे लोगों को जो है दाह संस्कार किया जाता था, वहाँ ये मार्क करने के लिए इनका यूज़ होता था। ये देख लो ध्यान से, ये देखो स्टोनों को किस तरह से सजाया है, ठीक है, ब्रूअल साइट्स के। They were used to mark the burial sites जहाँ दाह संस्कार होता था। This practice was use in the Deccan and Kashmir. ये जो प्रैक्टिस है ये डेक्कन और कश्मीर में प्रयोग की जाती थी, ठीक है, डेक्कन का पठार और कश्मीर में। Some megaliths are on the surface and some are underground. कुछ जो है सरफेस पे हुआ करते थे और कुछ अंडरग्राउंड यानी ज़मीन में हुई हुआ करते थे। दाह संस्कार केंद्र, देखो ध्यान से। आगे चलते हैं। The dead were buried with the distinctive pots. जो मृतक हुआ करते थे उन्हें अलग अलग पॉट्स में अलग अलग जगह जो है जलाया जाता था। Which are called the black and red ware, जिन्हें काला ब्लैक एंड रेड वेयर कहा जाता था, ठीक है। People were worried worried along with the several objects. बहुत सारे उद्देश्यों के साथ उन्हें जो है उनका अंतिम संस्कार किया जाता था। The objects were chosen probably depended upon the status of the person dead. और जो ऑब्जेक्ट थे वो किस आधार पर चूज किए जाते थे, डिपेंडेंट अपॉन द स्टेटस, जो व्यक्ति का जो स्टेटस था कि किस प्रकार, किस जाति, किस किस वर्ग से वह संबंधित था, ठीक है, उस स्टेटस के आधार पर जो है वह उसे जो है ऑब्जेक्ट दिया जाया कर, दिया करते थे। Families were usually buried together. ज़्यादातर जो परिवार के लोग थे एक साथ जो उन्हें जलाया जाता था, ठीक है। इन यानी एक ही उस पर, इन इमेजिन ऐसा नहीं कि सभी को एक साथ लेके जला दो चाहे कोई मरे ना मरे, यानी जब एक ही उनका दाह संस्कार केंद्र हुआ करता था, ठीक है। जैसे यहाँ पे ब्राह्मण्स का है तो ब्राह्मण्स ही जलाए जाएंगे, उनकी कोई निश्चित फैमिली है वहाँ पे। In Imam Gaon people were buried with their head towards the north. Imam Gaon, Imam, Imam Gaon में क्या होता था, जो लोगों का जो संस्कार होता था दाह संस्कार, वो जो उनका हेड होता था वो नॉर्थ की तरफ यानी उत्तरी दिशा में उनका जो हेड हुआ करता था, ठीक है। Vessels contain food and water were place with them. कुछ बर्तन जिनमें फूड यानी खाना और पानी हुआ करता था उन्हें रख दिया जाया जाया करता था उनके दाह संस्कार केंद्र के पास। आर्यास के बारे में जानते हैं। The people who compose the hymns use the word Aryas for themselves. ऐसे लोग जिन्होंने जो है हिम्स बनाए हैं, हिम्स मतलब सूक्त, किसमें सूक्त बनाए हैं, ऋग्वेद में, ठीक है। ऋग्वेदा में, ऋग्वेद में जिन्होंने सूक्त बनाए हैं उन्हें आर्यास कहा जाता है, ठीक है। ब्लैक एंड रेड वेयर क्या है?
The two distinctive pots with which the dead were buried, दो अलग अलग तरह के pots with which the dead were buried, जहाँ मृतक को जलाया जाता था, have been called the black and the red ware. अलग अलग पॉट रखा करते थे, एक को ब्लैक और एक को रेड वेयर कहते थे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका ब्राह्मीन्स कौन से? द प्रीस्ट जो पुजारी हुआ करते थे, were refer to as the Brahmins, उन्हें ब्राह्मीन्स कहा करते थे जो पुजारी हुआ करते थे। They perform the various ritual, way different different type की प्रथाएं किया करते थे, ठीक है। दस्यूस या दास कौन थे? The opponents of the Arya, आर्यों के जो ओपोनेंट्स हुआ करते थे, वे रेफर टू दास या दास कहते थे उन्हें या दस्यूस कहते थे। By them this word later meant slave, बाद में इन्हें क्या कहा गया? इन्हें जो है गुलाम कहा गया बाद में, ठीक है। यानी आर्य जो थे, अगर हम आर्यों का इतिहास माने, अगर जानें तो आर्य जो है मिडिल एशिया, मध्य एशिया से हमारे देश में आए थे। मध्य एशिया, मिडिल एशिया से जो है भारत में आए थे और ये सिंधु नदी के पास आके बसे। सिंधु नदी, सिंधु नदी के आस आ, पास आके सबसे पहले ये आर्य बसे और इन्होंने जो है भारत के जो लोग थे, जो मूल निवासी थे, उन पर अधिकार कर लिया और उन्हें गुलाम बना लिया, ठीक है, आर्यों ने। ये इनका इतिहास था। मेगालिथ क्या था? A stone boulder used to mark a burial site is referred to as a megalith. Megalith कौन थे? एक स्टोन बाउल्डर थे, use to mark the burial site. जो मैंने अभी बताया ना मेगालिथ के बारे में, जो बुरियल साइट थी जहाँ पे दाह संस्कार किया जाता था, वहाँ पे स्टोनों को ऐसे रख दिया जाता था जिससे रेफर होता था कि हाँ यहाँ पे लोगों का दाह दाह संस्कार किया गया है, is refer to as a megalith. अभी पढ़ाया ऊपर। सुक्ता क्या था? The hymns of the Vedas were called Sukta. जो वेद की जो हिम्स है उन्हें सुक्त कहते हैं, विच ट्रांसलेट इनटू वेल सेट, जिसे कहा क्या कहा जाता है? वेल सेट, ठीक है। About three thousand six hundred years ago beginning of the settlement of the Imam Gaon का प्रारंभ हुआ था, ये डेट आपको याद रखनी है, ठीक है। बिगिनिंग अब about three thousand five hundred years ago beginning of the composition of the oldest of the Vedas of the Rigveda, साढ़े तीन हज़ार साल पहले यानी पंद्रह सौ बिफोर फिफ्टीन हंड्रेड बी सी जो है ऋग्वेद का, का जो है कॉम्पोजिशन प्रारंभ हुआ था। सबसे ओल्डेस्ट वेद है ऋग्वेद। Okay, thank you.